हेलो एवरीवन वेल्कम बैक टू मैं चैनल इट्स होम सेब सारिका आज मैं बना रही हूं सिंगाडे का हल्वा फास्ट इस्पिसर भुर्वई दिन चहदया मिर्यंद खुरही जय जय कारमंदर विच्छ आरती जर्मों हेदर वारा वाली आरती जर्मों देखिए इस हल्वे का भोग में माता रानी को लगा रही हूं इसकी रेस्पि देखने के लिए वीडियो आगे तक देखिए आगे जर्मों चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले एक पैन में टू स्पून घी लेंगे वन कप सिंगाडे काटा लेंगे जो मार्केट में इजली मिलता है लो फ्लेम पे अच्छे से रोष्ट कर लेंगे गी की कॉंटिटी आप बढ़ा सकती है लेकिन इसमें जादा गी की जरूरत नहीं पड़ती है कम घी में भी यह हल्वा बन जाता है अच्छे से चलाते हुए रोष्ट कर लेंगे गुलाबी कलर आ जाए अच्छे से देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसे हमारे हल्वे का सब्सक्राइब देखिए कि दुच्छा हमारा मीड नो रहेगा रिकाप वाटर डालेंगे कि वनकप सिंगाड़े के आटे में थ्री कप वाटर ही चाहिए इसमें पानी जादा लगता है थोड़ा इलाची पाउड़र डालेंगे अधितंगे हाफ स्पून कि वनकप करेंगे और लगातार चलाते रहेंगे नहीं तो इसमें लंस पड़ सकते हैं फ्लेम हमारा एक दम लो रहेगा और लगातार इसको हम चलाते रहेंगे छोड़ेंगे नहीं बिल्कूल और अच्छे से ड्राय होने पे फ्लेम को बंद कर देंगे एक थाली में घी ग्रीस करेंगे और जो हलवा हमने बनाया है उसको हम थाली में डाल देंगे आप ऐसे भी सर्व कर सकती हैं और थाली में जमा कर काट के कतली बना सकते हैं अच्छे से फैला देंगे एक्वल भागों में हाथों से एक्वल कर देंगे और कट लगा देंगे अभी हमारा हल्वा बहुत गरम है कट करके इसके उपर हम ड्राइफ फूर्ट जो भी आपके पास हो काजू बदाम पिस्ता जो भी है आप उपर से स्प्रिंकल कर दीजिए किस्मीज हल्वा में किस्मीज का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है उपर से स्प्रिंकल करके 10 मिनिट रेस्ट करने के लिए हम रख देंगे ताकि हमारा हल्वा अच्छे से सेट हो जाए देखिए अब हम कट करके दिखाते हैं आपको कैसे पीस निकलता है देखिए कितना स्मूथ पीस निकला है हमारा आप ऐसे माता रानी को परसाथ चढ़ा कर किसी को परसाथ के रूब में पीस पीस दे सकती हैं हमारा सिंगाडे का हल्वा तयार है सो वीवर्स अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आती है तो प्लीस लाइक, सेयर और सब्सक्राइब कमेंट करके बताए आपको कैसे लगा है पी नुरात्री